हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग हां जी बेटे मैं इस वीडियो में आप सारे बच्चों को सीए इंटर ग्रुप वन अकाउंट्स का मेट 23 एक्जैम्स का पेपर सॉल्व करवाने जा रहा हूं पेटे कि जब बच्चों रहें यह पेपर दिया था मुझे वाट्सअप के उपर इतने मैसेजिज आए कि जिंदल से रव्यू डालो रव्यू डालो रव्यू डालो तो मैं एक्जैम्स के बीच में रव्यू डालता नहीं हूं क्योंकि बच्चे के पेपर अभी बाकी होते हैं मैं को आरा मैं साल्यूंप करके दे रहा हूं कि मैं सार वेपर स्ञीक करके दे रहा हूं कि बच्चे बच्चे को पता लग जाए क्या सदूंसा बंग इसमें इसमें concept based आएगा तो बच्चों के दिमाग में मुझे पता है क्या चल रहा है बच्चे यह सोचने कि जिंदल सर कोशन पेपर सौल करवाने से पहले आप हमें जरूर बताना कि आपका इस पेपर को लेके क्या point of view है क्या यह पेपर easy था क्या यह पेपर hard था क्या यह प के बच्चों को consider करूं कि बच्चे इंटर लेवल पे हैं और पहला पेपर है entry लिवर entry लेवल पेपर है आगर मैं उस हिसाब से अपने व्यूज आपके सामने रखों तो मेरे इसमें बिटे दो ओपीनियंस हैं कि मेरे इसमें दो ओपीनियंस हैं कि फर्स्ट औपी कि पेपर लेंदी था पेपर लेंदी था पेपर लेंदी था पेपर लेंदी था पेपर लेंदी इसलिए था एक कोशन है मानलो पांच नंबर का उसके अंदर दो तिन रिक्वार्मेंट दे रखी हैं पहली बात तो कोशन बीस नंबर का बीस नंबर के अंदर पांच पांच नंबर के च करने में दिक्कत आई होगी जो बच्चा पूरी त्यारी के साथ गया वह यह नहीं कह सकता कि पेपर मुश्किल था वह यह बोलेगा पेपर तो आता था मैं पूरा अटेंप्ट नहीं कर पाया तो यह जो पेपर था यह लेंदी था नॉर्मल जो पेपर होते हैं उनके कंपेरि और साथ में सीए भी कर रहे है तो मैं उसकी बात नहीं कर रहा है मैं ब्रिलियंट बच्चे की बात नहीं कर रहा है मेरी सारी बाते मेरी सारी रिकॉर्डिंग मेरी सारी क्लासिज मैं एवरेज बच्चे के हिसाब से रिकॉर्ड कराता हूं इसलिए लोग मुझे मालगाड़ भी कहते है क्योंकि मैं स्लो बड़ाता हूं मेरा यह मानना भी बढ़ा सकते हैं अगर आपको स्पीड कम लग लेकिन कि अटीटी यह साथ लेकर चलता हूं मेरा लेंदी पेपर की वरह से थोड़ा सा ICI से डिसपॉइंट हूँ कि उनको थोड़ी सी टाइम मेनेजमेंट करनी चाहिए कि बच्चे के उपर क्या भीतेगी इस बार का सीए फाइनल का एफर का पेपर भी सुपर लेंदी था आप मेरी वीडियो देख सकते हैं एफर वाली मैंने उसमें भी बात बोली है कि भाया पेपर पूरा टैंप्ट नी हो सकता है तो मुझे समझ में नहीं आ रहा कि कौन सा बंदा पेपर बना रहा है और वो टाइम की यह बोलूँ कि एजी था यह एक मीडियं मेडियम लेवल पेपर था मोथा है मीडियम लेवल पेपर would you क्यों कहा रहा हूं? कि इसमें कुछ कोशन तो बहुत असान थे कॉषन कपड़ा, कॉछ जानने हैं केशन का पड़ा, कंपनी फाइनिल का शनल्स का आपको पता है ट्रयाल बेलास होते हैं और त्र Constitution कर से थे लेंड़ी थोड़ा सा पड़ता है अच्छा 10 मिनट बैटके सोच था तो कॉमन सेंसे सॉल्व कर सकता था कॉमन सेंसे तो मिक्स्ट पेपर बोलूगा अगर बोलो जी पेपर हाड था तफ था ना जी ना यह बात तो गलत है तफ तुफ कुछ नहीं था पेपर लेंदी था लेकिन पेपर टफ नहीं था और अगर कोई बच्चा यह कह रहे है कि जिंदल सर पेपर टफ था उसकी त्यारी अप कि नहीं पर भी शेयर करूंगा जितने स्टुटेंट्स मेरे से पढ़े हैं वो इस बात से अग्री करेंगे आम तोर पर टीचर्स केया ना सॉल्यूशन देने से बचते हैं क्योंकि सजेस्टेट आंसर चेंज हो सकता आपका लेकिन मुझे पता इस पेपर में कुछ आई नह है आपको सीलुशनाब ही किरा देता हूँ सारा पेपर सॉल्व कर देता है आपके सामने आप अपना पेपर मैच कर ले दे रा मैज कुछ लिए त meowर त नहीं था मैं यह बात ऑपाल नहीं पर टोफ नहीं था कर cortisol human को हिसे क्रोंटी माक्स का सारे बच्छों को पता है और यह ق कोशन 20 marks compulsory कोशन हमारे पास कोई रास्ता नहीं है एक्जिट लेने का यह करना ही पड़ेगा आपको और मैं क्लास में हमेशा बोलता हूं कि पांच-पांच नंबर के चार कोशन आने और आने भी accounting standards में से एस बेस्ट होते हैं यह पहला कोशन कंपलसरी एस बेस्ट और सारे बच्चों को पता है जो न्यू कोर्स है जो अभी सीए इंटर का न्यू कोर्स प्रपोस कर रखे हैं उन्होंने मुझे लगता है जुलाई में आ जाएगा और में 24 से अपलीकेबल कर भी देंगे सारे के सारे एस डाल दिये अकाउंटिंग स्टैनर वन से लेके 29 तक सारा स्लेवर्जी एस बेस्ट कर दिया अब बच्चे को एस पढ़ने ही पढ़ेंगे थिरिटिकल प्रैक्टिकल सब अब आएगा मजा अब जो सीए फाइनल के टीचर हैं वो तो इंटर में सर्वाइब कर जाएंगे और जो बच्चे जो टीचर सिर्फ फाउंडेशन इंटर को पढ़ाते हैं मुझे लगता उनको एस पढ़ाने में टेंशन हो जाएगी तो फाइनल के टीचर इंटर में पढ़ा लेंगे बड़े कंफर्टेबल तरीके से हम इतने सालों से पढ़ा ही रहा हूं या दूसरे सीनियर टीचर भी है जो पढ़ा रहे हैं हमारे लिए कुछ खास बात नहीं है हम तो सीए फाइनल ओल्ड कोर से उठा कि आपके इंटर में लिया है बच्चा एस पढ़ता ही था अब पढ़ना पड़ेगा पड़ो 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 क्योंकि इंडस्ट्री में काम आएंगे सारा स्लिवस आपका प्रैक्टिकल हो गया जो चीज आपको अच्छी नहीं लगती आपको करनी पांच में से चार करने तो एक ऑप्शनल होता है यहां थोड़ी सी च्वाइस मिल जाती है आपको तो यह आपका सो नंबर का पेपर है जी हम सौल कर लेते हैं अब दिकत दिए मेरी चल रही है रिकॉर्डिंग से इंटर निव कोर्स की भी चल रही है और सी ए फाइनल निव मेरे को खराब-खराब एक्सप्रेशन दे रही थी मैंने ध्यानी नहीं दिया मैंने उनको बुला भी दो संडे तो मुझे देने बढ़ेंगे बच्चों को तो अभी मैं क्या करूंगा 123 तीन कोश्चन आज रिकॉर्ड करूंगा तीन कोश्चन अगले संडे आपको रिकॉर करूंगा लो जी बेटे मैंने स्क्रीन पे आपका कोश्चन लगा दिया है बच्चे के दिमाग में सबसे पहली बात जिंदल सर यह कौन से एस में से आया तो यह कोश्चन नमबर बन का ए पार्टे बेटे पांच नमबर का है और यह आप कह सकते हो कि अकांटिंग स्टेंडर्ड 10 का कोश्चन है लेकिन मैं इसको एस टैन का कोश्चन बोलूँगा नि क्योंकि इसमें एस वाली कोई बात ही नहीं इसमें डेपरिसेशन निकालने आपने और एसेट का क्लोजिंग बैलनस निकालने एक एसेट है जिसमें कई बार परचेज तो इसमें एस वाली कोई बात ही नहीं है तो common sense का कोश्चन है मैं इसको एस का मानता ही नहीं आप इस कोश्चन को अपने common concept से solve कर सकते हो common sense का कोश्चन है जी मैं कोश्चन आपको चेक करा देता हूं आईए मेरे साथ In the books of Top Maker Limited हमें company के नाम में को इंटरेस्ट नी जी company A.O.B.O.C.O.D.O.X.O.Y.O.Z.O. हमें ख्या लेना company के नाम में को इंटरेस्ट नी इनके पास carrying amount बता रहे है carrying amount का मतलब का है जी balance sheet value book value W.D.V जो value balance sheet कर रही that is carrying amount बहुत बार डिसकस किया हमने इस टर्म को प्लांट एंड मिशिनरी की आपको एक केरिंग अमॉंट बता रहे हैं कब 1st April 22, 56,30,000 अगर मैं एक टाइम लाइन ड्रॉ करता हूं 1st April 22 ये मेरा ओपनिंग बैलंस है और मेरे पास 56,30,000 रुपीज का कोई प्लांट एंड मिशिनरी का बैलंस है अब ये क्यों बता रहे हैं पता नहीं आगे देखना पड़ेगा किसी भी बच्चे को मेरी स्पीड कम लगे क्योंकि मैं अपनी नॉर्मल स्पीड पर बढ़ा रहा हूं और आप बच्चे पता नहीं किस पॉइंट वीज से देख रहे हैं वीडियो को आप प्लीज स्पीड को बढ़ा के देख सकते हैं अगर आप नोटिंग नहीं करना चाहतें तब भी ठीक है सिर्फ समझना चाहते हैं तब भी ठीक है तो स्पीड अपने इसाप से अड़ेस्ट कर लेना क्योंकि आपको बता है मैं स्लो बढ़ाता हूं मैं कोशन सारा पड़ूँगा तो आप स्पीड बढ़ा के देख सकते हैं यूट्यूब के ओपर 2x तक शायद चलते हैं इट वस फाउंड देट अपर्चेश ऑफ मशिनरी वर्थ 21,12,000 वाज इंक्लुड़ेड इंदी पर्चेश ऑफ गोड्स ऑन 1 जून 22 खरीदी थी मशीन और उसको गलती से इंक्लूड कर लिया पर्चेश में अब ना तो मैं ट्रेडिंग अकॉंट बना रहा हूं ना मैं र्केशन कर रहा होता पर्चेश का कि मशिनरी की परकेश को गुड्स की पर्चेश में क्लूड कर लिया पर्चेश को रैक्टीवेड़ करो पर्चेश को कम करो पर मैं तो रिक्टिविकेशन करी से और ना तो मैंमने एक चीज़ नोड़ कर लेता हूं कि मैं Dafürst Of June को मैंने 1st of June को 21,12,21,12,000 ये मशीन मैंने पर्चेस की है अब इस पर क्या होगा इस पर 10 महीने का डेपरिसेशन लगेगा क्योंकि 31st of March 23 मेरी क्लोजिंग डेट होगी तो 1st of June से यहां तक 10 मन्स और 1st April से 12 मन्स जो ओपनिंग बैलन्स वाला प्लांट है उस पर 12 महीने का डेपरिसेशन और जो मैं 1st June को खरीदूँगा वो 10 महीने का डेपरिसेशन इंकम टेक्स में डेपरिसेशन लगता है पुट्टू यूस से और एस में लगता है डेट परचेस से सब कुछ पढ़ा हुए आपने ओन 30 जून 22 पहले एक जून बता रहा था अब 30 जून बता रहे हैं दिक कंपनी इसका मतला ओपनिंग बैलन्स आपका कम हो गया और जो 960 की मशीन इन्हों ने बेची है मैं यहां पर सोड लिख देता हूं यह बेची है तीस जून को तीन मेने का डेपरिसेशन लगेगा फिर यह डेबलोडी वी आएगी और इसका कंपेरिजन में सेलिंग प्राइस से करके अपना प्रॉफिट लॉस निकालूँगा कि सेल करने पे प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ और कोशन बता भी रहा है कि इन्होंने आठ पच्चिस में बेचा है तो नो साथ माइनस तीन मेने का डेपरिसेशन बेचा है आठ पच्चिस में नफ अनुकसान निकाल लेंगे लेकिन एक बात और समझो कोशन में एक वर्डिंग और भी है इन पार्ट एक्सचेंज ऑफ न्यू मशीन कौस्टिंग 1565 इन्होंने न्यू भी खरीदी है सेम डेट को और यह खरीदी है 15,65,000 की 15,65,000 की 15,65 इन्होंने खरीदी है आठ लाग 25,000 रुपे का प्लांट पुराना दे दिया है एक्सचेंज में तो 7,40,000 की पेमेंट कैश में की होगी इन्होंने 7,40,000 की पेमेंट कैश में गई होगी यह एक्सचेंज कर लिया 15,65 नया आ गया और मैं इस पे 9 मन्स का डेप्रिसेशन चार्ज करूँगा क्योंकि 30 जून और 1 जुलाई एक ही बात है तो मैं इस पे 9 महीने का डेप्रिसेशन चार्ज करूँगा मैं इस पे 3 महीने का डेप्रिसेशन चार्ज करूँगा मैं इस पे 10 महीने का डेप्रिसेशन चार्ज करूँगा और मैं इस पे जो balance है इस पे बारा महीने का depreciation चार्ज करूँगा depreciation ही depreciation नजर आ रहा है इस question के अंदर और question मुझे कह रहा है आगे The company charges depreciation at the rate of 10% per annum on WDV basis Company का depreciation 10% per annum है WDV basis पे तो 10% है period आपको बता है depreciation निकाल देंगे question की requirement देखो आप question की पहली requirement depreciation बताओ जी कितना चार्ज होगा दूसरी requirement बताओ जी closing balance कितना होगा अगर आपको 31 March 2023 की book value पूछ रहे तो मितलब closing balance पूछ रहा आप से निकाल देते हैं दो मिनिट का काम है sale purchase plus minus करनी है और तीसरा मुझे से पूछ रहे जी बताओ आप में profit और loss exchange पर कितना हुआ आपको और इंसी जूट की हरकत देख लो आप पांच नंबर का तो question है और उसमें भी तीन पार्ट बना रखें बताओं यह सीए का बच्चा यह जो इतना जूलम बरदाश कर लेता इनका पांच नंबर का question पूछ पहले तो बीस नंबर के चार टुकड़े बना दिये चलो पांच-पांच नंबर के के हिसाब से बता रहा हूं प्लीज बात को समझ लेना नोटिंग मोटिंग करने की ज़रूरत है नहीं तो मेरे पास सबसे पहले है ओपनिंग बैलन्स मेरे पास ओपनिंग बैलन्स कितना था कोशन मैंने आपको रीड कराई दिये शप्पल लाग थीज़ार 56,30,000 में से मैंने 960 वाला दो डिस्पोज आफ ही कर दिया था तो इसमें जो बचेगा उसका 10 परसेंट आपको पूरे साल का डैप्रीशेशन लेना है 56,30 माइनस 960 जो भी बचेगा इसका 10 परसेंट 4,67,000 एक तो यह डैप्रीशेशन आएगा दूसरा पर्चेजिस कौन सी पर्चेज है जी 16 को एक जून को हमने 21,12,000 रुपे 21,12,000 इसका 10 परसेंट और इसका 10 मंस का डैप्रीशेशन आपको निकालना पड़ेगा 1,76,000 रुपीज यह बनते है हम का इसी ग्रीशन आइप्र फिर तीसरा सोल्ड बाले पे जो हमने बेचा है तीस जून को 9,60,000 की बुक वैलीवे पर और ये book value कब की अब 1st April की है, अगर मैं इसका 10% निकालता हूँ, तो तीन महिने का निकालूँगा, 960 into 10%, 24,000 इसका भी बनता है, फिर एक और purchase किया है, ये purchase किया है, 15,65,000 का, ये है ना, 15,65,000 का, इसका करेंगे 10%, और वो भी 9 मंथ का, क्योंकि 30 जून को खरीदा है, जंदल सर, ये जो sale वाला है, आप इस पर depreciation क्यों निकाल रहे हैं, आपने बेचा है 30 जून को, तो 30 जून तक का depreciation दो date-wise लगने ही चाहिए ना, भाई साब, एपरेल में जून, आपने 960 को यूज किया है 1565 x 10% x 12 x 9, ये बनता है 117375, लगाव टोल, 467 plus 176 plus 24000 plus 117375, 7, 8, 4, 3, 7, 5, ये depreciation आपका आना चाहिए, इसमें opening balance भी है, इसमें purchases भी है, sale वाले का, sale की date तक का depreciation है, सारी working हो गई है, दूसरी working, आपको closing balance निकालने है, तक closing balance निकाल लेते हैं, सबसे पहले opening balance, हमारे पास opening balance था, 5630, ये था ना, हाँजी, अब इसमें करेंगे add additions, purchase, purchase, purchase कप कप की है, एक तो 1st of June की है, एक 30th June की है, 21,12,000, और एक हमने purchase की है, 15,75,000, जो exchange में आया है, हमारे पास, minus कर देंगे sold, 9,60,000, अगर आप ध्यान से देखें, तो सारे के सारे cost में ही है, अभी depreciation minus नहीं हुआ, फिर हम minus कर देंगे depreciation, 784, 365, ये working route 1 में निकाल के आए हो, closing balance आजाएगा, आपका, 15,75,000, minus 9,60, minus, 784, 365, 75, 726,35, ये आपका closing balance आगया, सारे purchase add कर दिये, sale minus कर दिये, depreciation minus कर दिया, opening balance में, closing balance आगया, ये कुछ मुश्किल काम है, time taking जरूर है, लिखने में time तो लगते ही है, बच्चे को presentation में time तो लगे गई, अब इस question में, एक और part पूछा गया है मुझसे, कहते हैं जी profit loss बताओ, exchange पे कितना हुआ, exchange पे profit और loss पूछ रहे हैं मुझसे, profit और loss on exchange, तो सबसे पहले तो ये बताओ, कि opening balance कितना था, sold portion का, ये तो 960 था, इस में से depreciation minus करो, 3 months का, ये 24,000 था, तो ये इसकी book value आ गई, 960 था, 24,000 का depreciation था, 936 आ गया, आप देख लो ना, ये देखो, ये depreciation था, इसका, तो 936 बन गया, और आपको exchange value कितनी मिली है इसकी, 825, 825, तो आपको नुकसान कितना हो गया, loss हो गया, आपको, 11,000 रुपे का, loss on exchange आ गया, बच्चे कई बार पूछ लेते हैं, knowledge के लिए वैसी सर्फ जर्नल एंट्री बताना, तो जर्नल एंट्री आप देख लो, plant and machinery debit, 1575, जो हमने new खरी दी है, P&L debit, 11,000 रुपे, ये loss हो ने एक्स्चेंज आ गया, to old, plant and machinery, ये हमने 960 की दे दी है, ये हमने 960 की दे दी है, 2 cash, 740, मैंने आपको चेक कराए था, 1575,000 की आप मशीन खरीद के ला रहे हो, 825 आपने, तो 740 आपको cash देना पड़ेगा, एक आपको depreciation माइनस करना पड़ेगा, 24,000 रुपे का, 3 months का, entry आप टैली करके देख लो, entry टैली हो जाएगी आपकी, जितने events थे, हमने सारे record कर दी है, 1575,000, प्लस, 24,000, minus 960, minus, 740,000, जाएगे, 7500,000, रुपे काश में जाएगे, 825 है ना, 1575 का खरीदा आपने, 1565 का खरीदा है, अच्छा, अगर 1565 का खरीदा है, तो फिर 740 का जाएगा, वो तो values के हिसाब से, second figure चेंज हो जाती है, अगर यह 65 है, तो फिर यह 740, पॉइंट यह है कि, question आपको solve करना था, date wise, और single entry system का, जो chapter है हमारा, उसमें इस तरह की information, एक दो questions में आई है, जैसे question number 1 है, शिव कुमारवाला, उसमें ऐसी information है, furniture की, तो मुझे नहीं लगता कि, इस question को करने में, बच्चे को टेक्निकली दिक्कत आई होगी, टाइम लग गया, वो लग पात है, अगर आप बोलो, मुझे बढ़ने दो, ये पांच नमबर का question था, पटे आपका, मैं इसके B part में अभी आता हूँ, मैं एक बार C part आपको चेक करा दो, फिर मैं इसके B part में आता हूँ, इसका जो C पार्ट है यह accounting standard 12 में से आया जी grant का question है अगर कोई grant किसी asset से related है और वो depreciable asset है तो मैंने आपको दो method कराए थे पहला asset reduction method दूसरा amortization method जिसको बोल रहते है डाफ़र्ड grant method भी तो उसी के उपर based question आया और इसमें भी institute ने वही हरकते कर रखी है पांच नमबर का question है लेकिन requirement पूछ रखी है चार चार requirements है तो हर requirement 1.25 marks की हो गई आपकी मैं आपको read करा देता हूँ 1st April 21 date आपको लिखनी चाहिए 1st April 21 company ने purchase किया है कोई manufacturing plant for 60 lakh rupees ठीक है जी which has an estimated life of 10 years with a salvage value of 10 lakhs अगर 60 lakh की acquisition cost at 10 lakhs की salvage value है इसका मतलब depreciable amount कितनी हो गई है 50 lakhs और मैं 50 lakhs को सीधे साधे तरीके से 10 से divide करके हर साल 5-5 lakh रुबे का depreciation चार्च करता रहोंगा सिंपल बात है अगर कोई grant का लफडा ना हो तो depreciable amount निकालके भी 60 lakh लगाए 10 lakh वापिस आजाएंगे 50 lakh की तो depreciable हुआ 5-5 lakh का depreciation लगता रहेगा लेकिन कोशन आगे कहता है कोशन कहता है तब ही तो हम solve कर रहें नहीं कहता तो क्यों करते हैं ओन परचेज अफ प्लांट अग्रांट ऑफ 20 lakh रुपीज वाज रिसेवड फ्रॉम दी गवर्मेंट कर लो बाद मैं सोच रहा था मेरी depreciable amount 50 lakhs ना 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 grant मिल गई है 20 lakhs की तो मेरी depreciable amount और कम हो गई है 30 lakhs पे आ गई है जो depreciation में पांच 5 lakh रुपे का मान रहा था वो तीन तीन लाख रुपे का हो जाएगा कि शिवा रिक्वाइट टू कैल्कुलेट दी amount of depreciation हद गर्दी ये भी depreciation पहला कोशन भी depreciation ये वाला कोशन भी depreciation as per AS 12 for the financial year 22 23 ध्यान से पढ़ना यहां पर है 1st April 21 तो 21 22 पहला साल होगा 22 23 दूसरा साल होगा आप से कोशन ने दो साल की information मांगी है और बच्चे paper में क्या करते हैं डेट ध्यान से पढ़ते हैं एक साल की calculation करके आ जाते हैं वहीं बेडागर को जाता है और मैं pen drive classes में बार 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 एक ही चीज़ कहते रहता हूं date पढ़ो date date क्या date mention है क्या date mention है क्या date mention है बच्चे अस्ते रहते हैं जिन्दों सब्सक्राइट डेट खेलते रहते हैं आप चाहिए investment account का question ले लो आप single entry का question ले लो date तो आपको पढ़नी पढ़ेगी अच्छा जी पहला if grant amount is deducted from the value of plant यह बन गया asset reduction method तो करना क्या है आपकी asset की cost है साथ लाग रुपे salvage value है दस लाग रुपे और grant कितनी है बीस लाग रुपे तो depreciable amount है इसको 10 से divide करेंगे 2 से multiply करेंगे तो यह depreciation कितना आ गया जिंदल सर आप से न 22 23 की information मांगी गई तो कोई बात नहीं आप करो तुसी एक बार तो यह बन गया 6 लाग रुपे यह 6 लाग रुपे तीन लाग रुपे पहले साल के और तीन लाग रुपे दूसरे साल के और एक बात और बताता हूँ जब कोईशन में years दे रखे होते हैं तो हमेशा SLM ही प्रैफर करते हैं और अगर SLM के basis पे चलना है तो यहाँ पे टू यह से अगर मैं multiply नहीं करता पे पे तो हम ग्रांट को एक सेप्रेट अकाउंड में ले जाते अगर चाष्णकेंड और इसको P&L में आमाॉटाइज करते हैं तो 20 क्या convert में चलेगी इसको 10 से टिवाइड करेंगे तो 2,00,000 रुपे P&L में credit करते रहेंगे as an income वो तो question ने पूछा ही नहीं आप से कि deferred grant को कैसे amortize करोगे question ने depreciation बताओ तो depreciation तो दूसरे method में आपका जो depreciation है वो 5,00,000 रुपे निकलेगा ये लो जी 5,00,000 रुपे परेनम under deferred income method under deferred grant method the amount of grant is transferred to a separate account and there will be no impact on the normal depreciation अगर आप asset में से minus कर देते हैं depreciation reduce हो जाता है क्योंकि asset की cost कम हो जाती पर यहाँ पे depreciation normal निकलता रहे है और मैंने class में क्या बताया था ये 5,00,000 रुपे P&L में debit होगा और ये 2,00,000 रुपे P&L में credit होगा P&L बनाएंगे इधर लिखेंगे depreciation 5 इधर लिखेंगे grant 2 net effect वही आना 3 का presentation change हो जाता है asset reduction में हाथवाथ net amount आपको पता लग जाती है यहाँ पे आपको net बनानी पड़ते है indirectly अब मैं concept तो करा नहीं सकता class में सब पढ़ा हुआ आपने detail में example बना बना के को मुश्किल काम था बता हो question आप से depreciation मांग रहा है और दो methods में question आगे कहता है तीसरा पार देखो if grant amount is deducted from the value of plant ध्यान से पढ़ना asset reduction method की बात कर रहा है but at the end of 22-23 grant is refunded to the extent of 4 lakhs grant refund होगे यह 4 lakh रुपे की due to the non compliance of the certain condition अगर आपको refund देखना हो तो depreciation कितना होगा तो सबसे पहले हम लिखेंगे opening balance यह 60 lakh रुपे है हम इसमें से minus करेंगे grant 20 lakh रुपे की यह सारी accounting 1421 को और ही है तो net cost पढ़ेगी हमें 40 lakh रुपे की एक चार 21 को अब depreciation minus करना है 31 मार्च 22 को तो 40 lakh में से salvage value पहले minus करेंगे salvage value यहां इस column में से minus नहीं होती salvage value depreciation के time पे ध्यान रखनी होती है मैं इसको divide करूँगा 10 से तो मेरा 3 lakh का depreciation minus हो गया तो 1,4,22 को यह रहा गया 37 lakh रुपे 37 lakh रुपे अब 31 मार्च को refund करो add back जब grant आई थी तो minus करते हैं refund होगा तो add back करेंगे तो इसकी revised value हो जाएगी 41 lakhs तो जो 41 lakhs है हम इसमें से minus करेंगे 10 lakhs salvage value के depreciation निकालना है और मैंने class में कितनी बार बोला है कि refund को पहले record करना depreciation को बाद में record करने अब इसको divide करेंगे 9 से remaining value remaining life अब 9 से divide कर लेंगे हम इसको question solve हो जाएगा grant आ गई तो minus कर लिए grant चलीगी अच्छा एक तरीका और भी है 60 lakh ले लो minus 20 lakh कर लो और minus 10 lakhs भी ही कर लो तो फिर आप इसको नाम देना depreciable amount का फिर आप इसको carrying amount नहीं बोल सकते यह depreciable amount है 30 lakh 3 lakh का depreciation minus कर लेना पहले साल यह बचेंगे 27 फिर आप इसमें add back कर लेना 4 lakh का refund यह हो जाएंगे 31 फिर इसको divide कर देना 9 से answer same आएगा लेकिन practically salvage value को asset account में से less करके नहीं दिखाया जाता तो answer तो same आजाएगा लेकिन presentation यह ठीक है आपका salvage value को इधर रखो depreciation के time पे यह देखो ना 41 minus 10 divided by 9 तो 31 को divide करना 9 से आथ वही रहा है लेकिन presentation का difference है अब मेरे को गुसा इस बात का है कि 5 नंबर का question हो और आप तीन तीन चार चार पार्ट पूछ रहे हैं बच्चे से दोनों method पूछ लिए refund पूछ लिया कमाल की बात है ऐसे फिर question क्या कहता है जी हम यह question कहता है चोथे पार्ट में if the grant is treated as promoter contribution promoter contribution तो capital reserve में जाते हैं तो आपको entry pass करनी है bank account debit to grant बीस लाक रुपे और second entry pass करनी grant account debit to capital reserve क्योंकि जो promoter contribution की grant है यह capital reserve में जाती है तो depreciation का लफड़ा ही नहीं है यह चार पार्ट थे इन चारों का अंसर ही यह बनता है asset reduction method में normal depreciation बनता है तीन लाक deferred में बनता है पांच लाक refund में गया करना है पहले add back करने फिर depreciation निकालना है चोथा capital reserve में लेगे जाना है चार पार्ट है तो हर पार्ट 1.25 मार्क्स का हो गया यह देखो जी डी पार्ट बिलकुल असान है यह तो हमने class में बहुत बार किया है जी examples भी किया है AS 16 Boring Cost का question आ गया Specific Boring General Boring और General Boring में क्या गरते है WACR निकालते है Weighted Average Capitalization Rate निकालते है अब इस question में अगर आप देखे है तो 1st April 22 को कंपनी ने एक loan लिया है 25 लाग रुपे का किस चीज के लिए For the construction of building Building के लिए loan लिया है तो फिर यह specific loan है यह specific loan है और इस loan का जितना भी interest होगा जितनी भी other cost होगी क्योंकि Boring Cost की definition सबको बता है Boring Cost means interest and other cost तो जो भी इसकी Boring Cost होगी वो सीधा building में जाएगी और आपको rate of interest दे रखा है 12% तो अगर मैं 25 लाग का 12% निकालता हूँ तीन लाग रुपे बनते हैं तो यह तीन लाग रुपे सीधा building में जाके capitalize हो जाएगे तो specific Boring Cost पे note लिख देंगे हैं The loan from financial institution has been taken specifically for the building So interest of रुपीज 3 लाग will be added directly to the cost of building because it's a case of specific Boring और specific Boring बोलते कि इसको है जिसमें asset और loan का direct relationship established हो जाता है बात खतम हो गई यह कोई नहीं चीज थोड़ा ना हमारे लिए लेकिन कोशन आगे क्या कहते है In addition to above loan यह जो loan उपर बता रहा है इसके इलावा In addition to above The company has taken multiple borrowings as follows कर लो बात पंदरा और तीस पेंतालीस पेंतालीस और आठ अठारा लो जी बच्चे ने टोटल लगा भी रखा 63 लेक्स का अच्छा इसका जो पैसा है यह काफी सारे assets में यूज हुआ है सत्तर लाग के बिल्डिंग बाइस लाग का फरनीचर नबे लाग का प्लांट टोटल मारा आपने 70 प्लस 22, 92 182, 185, 225 बच्चे ने टोटल मार रखा है तो हम करेंगे क्या इसमें WACR निकालना पड़ेगा और उसके लिए क्या करेंगे Borrowing Cost divided by 225 क्यों Loan Acum Expanditure है जादा तो whichever is higher इसके basis पे हम WACR निकालते है तो अगर आप देखें तो 15,8 परसेंट 1,20,000 का ब्याज तो ये बनते है 30,15 परसेंट 4,5,4 लाग का इंटरस्ट ये बनते है 18,1,80 ये बनते है टोटल मारो 1,20 3,7,5,5 रुपे 7,5,5 लाग को रखो numerator मे सबा 2 क्रोड डिनॉमिनेटर में एक WACR निकालो WACR 2 क्रोड 25 लाग का ये आगा जी 3.33 परसेंट साथे साथ लाग डिवाइड बाइड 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 बिल्कुल ठीक है 3.33 परसेंट आ गया देखो मैंने क्लास में शॉटकर बताया हुए कि इस इंट्रस्ट को इस रेशो में बाइड दो एक्सपेंस की रेशो में बाइड दोगे तब भी बही आंसर आएगा WACR लगा के अब इस WACR को इस पर लगा दो होगे कैपिलाइशन अब आपको ये बताना है कोशन में कि कौन सा ब्याज कैपिलाइज होगा कौन सा पी हंडल में जाएगा कोशन आगे के कहता है ये काम अभी अभी पूरा हुओ है तो इसको व celebrates कर लो इसको भी इसको भी इसको भी इसको भी इसको मैं अगर मार्केट से furniture बना बना खरीदा आपने तो ये qualifying asset नहीं है यह qualifying asset है यह भी qualifying asset है यह भी qualifying asset है लेकिन यह qualifying नहीं है क्योंकि ready made खरीद के लाए हो तो इसके हिस्से का ब्याज पी हैंडल में जाएगा कोशन खतम पैसा आजा है तो एक तो specific boring का ब्याज capitalize करने building का plant का factory share का करने यह ready made ready for user time taking नहीं है if any asset is not taking substantial time to get ready it's not a qualifying asset and interest cannot be capitalized to the cost of such asset that's it जैश्री राम आगे बड़ो हो गया काम खतम इतना ही काम था कि यह कोशन है बटे पांच पांच नंबर के चार कोशन है तीन कोशन नॉर्मल थे अगर थोड़ा सा presence of mind से कोशन पढ़ते हो जाता है लेगे नगर आप लेंदी थे बिल्कुल थे जी लेंदी तो थे मैं इस बात को टेना है नहीं करता कि बच्चे के लेवल से इतनी सारी चीजें मतलब ऐसे काम क्यूं करते हैं यह अच्छा जी अब इसका एक बी पार्ट रहेगा तब मैं आपको रीड करा देता हूँ आपको देखने में लगेगा कि यह कोशन अकाउंटिंग स्टेंडर 11 का है यह अकाउंटिंग स्टेंडर 11 का सिरफ इंप्रेशन दे रहें वैसी कोशन c5 sfm का है नोंने c5 sfm की किताब में से उठा कर देलियो अ लेकिन अब मेरे पास इसके दो वियूज है पहला क्या इंसेचिट इसके ग्रेस मार्क्स देगा, चांसे इस कम है, घीट लोग है सर, अगर ग्रेस ही देनी होती, तो कोशन ही क्यों डालते हैं, दूसरी बात, अगर आप इस कोशन को थोड़ा सा अराम से बैठके पड़ते हैं, तो ये कोशन, मुझे लगता है कुछ बच्चों ने कौमन सेंसे होगा, मैं कोशन आपको रीट करा देता हूँ, ये जो कमपनी है ना, इसके पास एक पेबल है, 50,000 पाउंड का, ठीक है जी, और डेट पता रहे हैं, मार्च 23, इनके पास दो अप्शन्स हैं, ये जो 50,000 पाउंड का एक पेबल है ना, इसको चुकाने के, पेबल है तो चु आप इसको अभी पे करो, इमीडेटली, तो आपको एक cash discount मिल जाएगा 1% on the pay bill, अगर आप इसको अभी चुकाते हैं, तो आज के rate पे चुकाना पड़ेगा, और आज का rate चल रहा है 97, तो क्या आप pay bill की value नहीं निकाल सकते, 50,000 minus 1% into 97, आज की value आ जाएगी, लेकिन दूसरा option, आप हमें 6 महीने बाद दे देना, after 6 months, लेकिन ब्याज लेंगे आप से 5% परेना महुंदी pay bill, अब मुझे एक बात बताओ, क्या इन दोनों का comparison आपस में हो सकते हैं, answer is no, common sense यह कहते हैं, कि अगर यह 6 महीने आपको उधार दे रहा है, ब्याज पे, तो यह option इसने क्यों इसका मतलब आपके पास अभी funds का arrangement नहीं है, वो कहता है, 6 महीने बाद दे देना, ब्याज लगा के दे देना, और 6 महीने बाद का rate 99, या तो अभी दो, या ब्याज समेत दो, अगर मैं इसको payment करता हूँ 6 महीने बाद, तो कोई बात भी ब्याज लगा के 99 लगा के दे और आज इसको immediately pay कर देता हूँ, और जब मैं Indian market से उधार लूँगा, तो मुझे 15% rate लगेगा, Indian rate हमारा 15% चल रहा है, तो आपको करना क्या है, 6% ब्याज या 15% ब्याज, पेमेंट तो 6 महीने बाद ही जानी चाहिए, तब ही comparison हो पाएगा, तो आप ये assume करके चलोगे, कि मैंने Indian market से पैसा उधार उठाया, इसको immediately दे दिया, तो मुझे ब्याज देना पड़ेगा, Indian market में वो कितना होगा, तो आपको comparison करने, मैं आपको पहला comparison कराता हूँ, first option, second option, 50,000 pounds हैंजी मेरे पास, 50,000 pounds है, मैं इसमें एड कर देता हूँ, 5% ब्याज, 6 months का, ये परेणम है, ध्यान रखना, 5%, 5% ब्याज कर देता हूँ, चलो, ये 6 months का interest हो गया, और मैं इसको multiply करता हूँ, 99 से, क्योंकि 6 महिने बाद rate 99 का है, 50,000 pounds प्लस 2.5% into 99, तो मुझे देने पड़ेंगे, 50,73750, ये वो amount है, जो 6 महिने बाद जाएगी, अब यहाँ पे आते हैं, 50,000, cash discount ले लो 1% का इससे, और इसको पैसे अभी दे दो, 1% ये न, 50,000 minus 1% into 97, तो ये आ जाएगा, 4801500, लेकिन ये पैसा मुझे ब्याज पे उठाना पड़ेगा, इंडियन मार्केट से मेरे पास होते, तो मैं ये इस ब्याज की बात क्यूं करता, तो 48,500,000, प्लस साड़े साथ परसेंट, क्यों? इंडियन मार्केट मेरे रेट है 15% परहनम का, हाफ येर का, दो अप्शन कंपेर कर रहे हैं, तो दोनों में ब्याज तो रखना पड़ेगा आपको, तभी तो कंपेरिजन हो पाएगा, कि लोन इंडिया से ले हैं या लोन इसी से ले ले हैं, अच्छा, इंटू, ये 6 मंस का है, 3,6,0,1,1,2,5, total मारो इसका, 50,000-1%, इंटू 97, plus 7.5%, 5,161,612.5, इन दोनों में से देखो कौन सा कंप, ये लेना चाहिए, अगर आप इंडिया से, इंडिया से लोन लेते हैं, और immediate payment करते हैं, आपको महंगा पड़ेगा, इसी से ले लो, क्योंकि rate of interest बहुत सस्ता है, इंडिया का rate of 7.5% 6 महिने का, और यहां पे है 6 महिने का 0.5%, ये comparison करके बताना था आपने, मैं मानता हूं कि कई बार यह answer क्लिक नहीं करते हैं, अब मेरा तो देखो vision खुला हुआ है, फाइनल लेवल को बढ़ाते हैं, इतने साल होगे बढ़ाते हुए, तो question बढ़ती ही समय में अचाहाई से होना चाहिए, नहीं क्लिक किया, तो इस question में मेरे को थोड़ा सा doubt है कि बच्चे ने, क्योंकि एस 11 का question ही नहीं है, यह तो decision making का question है, आपको decision लेना है कि loan कहां से लें, और हमारे interme group 1 में तो decision making है नहीं, तो ICI को सोचना चाहिए इस question के बारे में कि बच्चों को number दें, सारे बच्चे mail लिखे mail, ICI को, Board of studies को, कि question number one का जो B part है, वो AS 11 का नहीं है, वो decision making है, वो CA final SFM का question है, आपको grace marks देनी चाहिए, हमसे नहीं हुआ, अगर बच्चे बल्क में mail करेंगे, तो ICI की knowledge में आएगा, तो ICI हो सकता है कोई action ले लें, यह question है, यह पेटे, first question का, मैंने आपको solution बताया है, और यह 20 number का question था, मैं आपको question number 2 पे लेकर आ रहा हूँ, यह हमारा question number 2 है, यह 2 का A part है, और यह 10 marks का question है, और यह higher purchase का question है, यह higher purchase का question मैं लिख देता हूँ, और यह वह कोशन है, हमने दो कोशन किये थे, super motors, Delhi motors, milk vans, तीन milk vans होते थे, टाइम से किष्टे नहीं देता था, जब टाइम से इंस्टॉल्मेंट नहीं देता था, तो वह तीन में से दो उठा के ले जाता था, लोन में adjust कर लेता था, फिर जो एक बचती थी उसकी payment वही कोशन है, यह वही कोशन है, अगर आप इस कोशन में पढ़ें, तो इस कंपनी ने दो मशीने खरीदी हैं, 280 इच, ध्यान से पढ़ें, कितनी मशीने हैं, दो, और 2,80,000 की एक है, तो 280 इंटू 2, 560 हो गया, हो गया कि नहीं हो गया, हाँ जी, तो अगर मैं बनाता हूँ, machine account, उसमें 560 debit करूँगा और उस पर depreciation लगाऊँगा, अगर मैं बनाता हूँ, vendor account, loan account, तो उसमें 560 credit करूँगा, अब ये installments दे रखें, the terms of payment for both the machines together ध्यान रखना यह जो payment है यह each नहीं है यह दोनों के लिए payment है यह सारी payment each नहीं है total payment है यह down payment अगर एक चालिस की है दो machine है तो 70-70,000 होगी अगर यह installment एक लाग की है तो दोनों की 50-50,000 होगी अगर मैं इसका total लगाता हूं तो कितना बनता है देखना पड़ेगा सारे के सारे पेमेंट 6 मंथ लिए मुझे तो कोशन में को जान लगनी रही अभी अब इस कोशन में आपको कैश प्राइस गिवन है अगर कैश प्राइस गिवन है तो उल्टा क्यूं चलेंगे जब कोशन में cash price given है, HPP given है, rate of interest given है, 8% परेनम pay bill half yearly, परेनम मतलब half yearly 4% हो जाएगा, half yearly 4% कोशन आगे के कहते हैं, installment payments are towards principal repayment and the interest, इसमें principal भी है और इसमें ब्याज भी है, वो तो हमें पता लगी गया, क्योंकि 5,60 से उपर जा रहा है, तो HPP हो गया, फिर कोशन आगे के कह रहे हैं जी, पढ़ना पड़ेगा ये कंपनी जी चार्ज करती है, 20% depreciation परेनम और वो भी WDV basis पे, ये वही है 20 और 30%, दिल्ली मोटर, सुपर मोटर वाला जो क्लास में कोशन किया था, परचेजर लगा रहा था 20%, जब इसका repossession होगा, तो vendor लगाएगा 30%, ये रहा, इन्होंने कितना दे रख है, री पोजेश चार्ज किया होगा, तो पक्की बात है, अगर परचेजर लगा रहा है 20, और वेंडर लगा रहा है 25, market value कम निकलेगी, loss on reposition आने ही आना है, क्योंकि वो higher rate of depreciation पे, 30 का 25 कर दिया है इन्होंने, चलो जी, कितने installment की payment हो गई है, 3, 1.5 साल तक payment हो गई है, but could not pay the 4th one, तो 4th installment पे पे नहीं हो पाई, री पोजेशन आ जाएगा, चोथे में, क्या किया इसने, उठा के लेगा जी एक मशीन, एक मशीन उठा के ले गया, और उसे amount due में adjust कर लिया, क्याते है, मशीन अकाउंट बनाओ, वेंडर अकाउंट बनाओ, बच्चों माला कोशन है, यह 10 marks का, इसको द सबसे पहले हमने बनाया, मशीन अकाउंट, मैं रफ में बना रहा हूं, आप समझ लो बात को, एक मैंने बनाया, वेंडर अकाउंट, वेंडर का नाम लिख देना प्लीज, मैंने वेंडर लिख दिया है, आप इसमें वेंडर का नाम लिख देना, सारे बच्चों को पता है पेपर क्लास में ये प्रेजेंटेशन नहीं चलता पेपर में भी ये प्रेजेंटेशन नहीं चलता हम तो पर्टिकुलर्स वाले बंदे हैं पहला कॉलम पर्टिकुलर्स फिर अमाउंट्स पर्टिकुलर्स अमाउंट्स चमका चमका के लिखने वाला बंदा हूं जी मैं यह सरफ आपकी अंडर्स्टेंडिंग के लिए शॉर्ट कट ले रहा हूं कि आपको जल्दी से जटपट से मैं आपको सारा कॉशन समझा दू बताओ जी सबसे पहले डेट क्या है फस्ट एपरिल ट्वंटीवन डाउन पेमेंट अच्छा फस्ट एपरिल ट्वंटीवन हम लिखेंगे इसमें टू वेंडर फाइव सिक्स्टी दो लाक असी ज़ार की एक मशीन थी हमने दो खरीदी हैं और अगर हम वेंडर अगाउन की बात करें तो एक चार एकिस को हम लिख करेंगे बाइ मशीन्स फाइव सिक्स्टी और सेम डेट को हमने डाउन पेमेंट दे दिया है तो टू बैंक डाउन पेमेंट वन फॉर्टी क्रिपया प्रेजंटेशन की रफनेस को इगनोर करें यह प्रेजंटेशन पेपर में नहीं चलता कोई बच्चा यही भी ना समझे कि मैं ऐसी ही कराता हूँ कई बार वीडियो वो बच्चे देख लेते हैं जो मेरी क्लासिस नहीं लेते और ऐसी बढ़ाते हैं सर ना भाई मैं नहीं बढ़ाता है ऐसे यह तो पेपर सॉल्व करा रहा हूं आपको अच्छा जी फिर पेमेंट जाएगी छे महीने बाद बाद इंट्रस्ट ड्यू करेंगे 560 में से 140 आपने दे दिया है तो 420 रह गया है इसका 4% ड्यू करो 8% परेनम है हाफ फिर ली 4% ही है ना तो 16800 यहां लिखेंगे 2 बैंक 30 सेप्टेंबर को कोई दिक्कत नहीं आई 2 बैंक बताओ जी पहले इंस्टॉल्मेंट कितने की है पहले इंस्टॉल्मेंट है एक लाग रुपे की अगले को पैसे दो जो बनते हैं फिर हम लिखेंगे 31 मार्च 22 को फिर इंट्रस्ट 560 प्लस 16800 माइनस 140 माइनस वन लेक तो 336 800 बचे हुए 336 800 फिर 4 परसेंट अब अब अच्छे पुझाए 336 800 के यह टोटल माइनस यह टोटल तो बैलन्स आजाएगा 31 मार्च को कितना बचा हुए तो बैलन्स में तो ब्याज लोगे 560 था एक चालीस चला गया 420 में एड हो गया 16800 तो यह बन गया 436 600 436 600 में से एक लाग चुका दिया तो 336 600 बचा हुए कैलकुलेटर चलाओ खुद जान जाओ फिर इसका 4% तो यह 13,472 रुपे हैं और 31 मार्च को हम लिखेंगे तो बैंक कितना 95,000 की इंस्टाल्मेंट है 95,000 तो बैलन्स से डी बैलन्स निकालो 560 प्लस 16800 प्लस 13,472 माइनस करेंगे 140 माइनस करेंगे 1 लाग माइनस करेंगे 95,000 तो फिर आगे चलते हैं 255,272 प्लस 240 प्लस 95,000 माइनस 560 माइनस 16800 माइनस ठीक है इधर आओ लगाओ 31 मार्च 22 को लिखेंगे by depreciation at the rate of 20% तो 560,000 का 20% कितना हो गया एक बारा बाइ बैलेंस एडी चार लाख 48,000 तो टोटल एक चार बाइस को लिखेंगे टू बैलेंस बेडी चार लाख 48,000 31 मार्च 23 को लिखेंगे by depreciation 20% कितना 89,600 ठीक है जी यहां आजाओ 1422 को लिखेंगे by balance bd 25,272 रुपे 30 September बाइ इंटरस्ट 25,272 रुपे 255,272 रुपे 10211 यह है नहीं हाँ जी 30 September 22 तो बैंक बताओ जी कितने की इंस्टॉल्मेंट है 85,000 की है फिर हम लिखेंगे 31 मार्च 23 बाइ इंटरस्ट 255,272 प्लस 10211 माइनस 85,000 180483 इसका टोटल माइनस 10 यह balance आ गया इसका 4% 8% परेनम है तो half yearly 4% है 7219 लेकिन चोथी पेमेंट नहीं होई सर 4th पेमेंट नहीं होई 4th पेमेंट नहीं होई 4th पेमेंट नहीं होई री पोजेशन आ गया तो अगर आपको री पोजेशन करना हो तो आपको market value निकालनी पड़ेगी बड़ा असान काम है 2,80,000 रुपे माइनस करेंगे 25% माइनस करेंगे 25% market value आ जाएगी 1,57,500 यह market value है प्रेजेंटेशन क्लास में हमने सब सीखा हुआ है कैसे बनाते हैं working notes यह book value आ जाएगी 179,200 यह book value है entry पास हो जाएगी vendor debit 175 2 machine 179 PNL 21,700 concept नहीं करा रहा है आपको कि मैंने कैसे कर रहा हूँ कि अब क्लास में कराया हुआ है यह तो पुराना है मैं तो करवा रहा हूँ ताकि आप मैच कर लोगी paper में आप क्या करके आए हूँ इस बिल्कु ठीक है जी अब 157,500 जो market value है वो यहां लिखेंगे 31,03,23 लिखेंगे 2, plant and machine जो भी है 157,500 जो भी market value आती है balance निकाल दो 255,272 plus 10211 plus 7219 minus 85,000 minus 157,500 30,202 यह बच गया जितना भी पैसा लेना था उसमें इन्होंने इसको adjust करा दिया market value पे full repossession, partial repossession मैंने दो case कराये थे class में यह partial repossession है market value adjust कर दी हम यहां पे आ गए यहां लिखा हमने by p and l loss 21,700 देख लो आप वही है ना 21,700 यह था 280 minus 25% minus 25% 280 minus 20% minus 50% एक के साथ सो loss and report by balance cd तो 4.48 में से अच्छा एक एंट्री और भी था थी by vendor एक सतावन पांच सो यह गया यह तो गया यह रह गया 179200 दो मशीने एक गई एक रह गई इस पर फ्यूचर में डैप्रीशेशन लगता रहेगा हम फ्यूचर में यूज करते रहेंगे अच्छा जी अगले सल क्या होगा यह अगले सल यहां आ जाएगा इसमें ब्याज जोड़ देंगे और बाकी की पेमेंट हो जाएगी अब इंस्टॉल्मेंट का सिस्टम खतम नहीं समझें यह जो इंस्टॉल्मेंट से अब यह नहीं जाएंगी री पॉचेशन के बाद अमाउंट चेंज हो जाती है और कॉचेशन ने बोला है हमसे क्या बोला है अगले साल सारा बैलंस चुका दो तो अगले साल चुकाना है तो एट परसेंट परहनम के हिसाब से ब्याज लगाओ पेमेंट करो जाएशरी राम कॉचेशन कहता हम पैसा आज़ाँ यह कॉचेशन बेटे मैं नहीं समझता कि किसी लाइक था अगर को बच्चा बोलो जी बोट टफ था मेरे से तो हुआ नहीं फिर आपने डंक से पढ़ा नहीं क्योंकि इसमें कुछ नया था नहीं पुराना कॉचेशन है यह तो यह तो 10 नमबर आपको मिलने चाहिए विटे फिर फिर हम आगे इसके B पार्ट में हम आगे इसके B पार्ट में B पार्ट में जो कॉच्छन है यह Accounting Standard 13 Investment Account का कॉच्छन आगया जी 10 marks का 10 marks का कोशन कहने के लिए AS 20 नमबर के आते हैं 20 के बाद फिर AS में से कोशन एड होते रहते हैं तो यह 10 marks का कोशन है AS बेस्ट है और इस तरह के अमने क्लास में पता नहीं कितने कोशन की हैं इसमें डिबैंचर की भी इंफोरमेशन है और इसमें शेयर की भी इंफोरमेशन है तो multiple investments in a single कोशन तो करना क्या होता है सब के खाते अलग अलग बनाने होते हैं शेयर का अलग डिबैंचर का अलग और मैंने तो क्लास में ऐसे कोशन भी करा हैं जिसमें शेयर भी दो कंपनियों के हैं तो उनके भी खाते अलग बनाते हैं इसमें तो कामी बड़ा असान है एक खाता बनेगा investment in shares का एक बनेगा investment in bonds का bonds और debenture में क्या फरक है सरकार issue करती है तो bond है अगर public limited company issue करती है तो आपका वो debenture बन जाता है सरकार का issue किया हुआ debenture bond के नाम से हमने क्या लेना है सर दो खाते बनाने निप्टा अगे परे मारो लो सबसे पहले हमारे पास है 1st April 22 और यह इस question में आपको has word बता रहे है यही से घंटी बच जाने जीए कि ओपनिंग बैलन्स है यह ओपनिंग बैलन्स है 3000 equity shares है Sun company के और इसकी book value बता रहे है 33 face value क्या है हमने क्या दाने लेने बताओ हमें number of share पता हो नीची है amount पता हो नीची है face value face value काम आती है सरफ dividend के लिए अगर आपको dividend की percentage दे रखी हो एक और बात समझो यहाँ पे opening balance है तो यह पुराने shares है अगर इस पे आपको कोई dividend मिलता है तो वो normal dividend होगा वो income में जाएगा हम उसको pre acquisition नहीं बोल सकते current year में खरीदेंगे उस पे dividend आएगा वो pre acquisition होगा तो यह normal है opening balance है has word given है तो इस पे जो भी dividend आएगा वो income में जाएगा profit and loss में जाएगा वो pre acquisition नहीं होगा ठीक है फिर एक जुलाई को इन्होंने purchase किये है 1500 equity share वो ही company के सब कुछ तो दे रख है ना cost का working note बनाना है ना कुछ करना है simple question है इस पे जो dividend आएगा वो pre acquisition होगा वो cost में adjust कर लेंगे अगली information bonds किये बाद में देखते है यह देखो 2 October company ने dividend declare किया है equity shares पे और pay भी किया है at the rate of 10% लेकिन कौन सा साल 21-22 previous year और हम information बना रहे है 23 की class में चला चला के गलाप हट जाता है मेरा current year में जो dividend मिलेगा वो previous year का current year में जो dividend मिलेगा वो previous year का यही बोलता है रहता हूँ जो तरे शेयर पिछले साल में थे उस पर जो dividend मिलेगा वो नॉर्मल होगा जितने शेयर आपने current year में खरीदे होंगे उस पर जो dividend मिलेगा मैंने तो revisionary वीडियो भी शेयर किया था टेलीग्राम पे investment accounts का उसमें भी यही बात बुली हूई है इतने सारे कोशन किया हूँ है शेयर के फिर भी बच्चा अगर पेपर में गलती करेगा उसको जैशीरी राम बोलना चाहिए गलती नहीं करोगे तब भी जैशीरी राम बोलना चाहिए पंदरा अक्टूबर को Sun Limited ने एक बोनस अनाउंस किया है टू इकुटी शेयर्स फॉर एवरी फाइव बोनस तो फ्री में आता है दो बटा पांच बोनस बाद में फिर एक जनवरी को हजार शेयर इन्होंने बेच दिये हैं 115 में तो वेटेड आवरेज देख लेंगे वेटेड आवरेज लगाते हैं नफ अनुकसान निकाल लेंगे और के फिर कोशन आगे कहते हैं जी फिर तो बोन्ड बेची हैं छोड़ो मार्केट प्राइस ऑफ दी एकुटी शेयर 125 इच बैलेंशी देट को वेल्यूएशन भी कर देते हैं यू रेक्वाइट तो प्रिप्रेड इन्वेस्टमेंट गाउन इदी बुक्स ऑफ मिस्टर दिश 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 मैंने लिखा जी पर्टिकुलर्स, मैंने लिखा जी नमबर, मैंने लिखा अमाउंट, मैंने लिखा डिविडेंट, क्या इस कोशन में सेल अफ राइट है, नहीं है, क्या इस कोशन में सेल अफ राइट है, नहीं है, तो फिर कोशन में टेंशन क्यों है, मेरे को डर होता है कि बच्चे सेल अफ राइट में खलती करके आएंगे लो जी टू बैलन्स बीडी कितने शेर्स हैं 3,000 शेर हैं 3,000 के खरीदे हो हैं 3,000 शेर हैं 3,30 के खरीदे हो हैं लो जी क्या डेट है 1, 4, 21 21 है कि बाइस है 22 है सर लो जी 1422, अगला बताओ 1 जुलाई को 1500 शेयर खरीदे 1,38,600 क्या ये प्रेजेंटेशन हम क्लास में करते हैं? चमका चमका के करते हैं, लाइने खींच के करते हैं ये रफ प्रेजेंटेशन है, कोई भी बच्चा ये नमाने भाई क्या करूं, दुकान दा रिये को गलत फीडबैक मार्केट में चला जाए बच्चे गलत समझ लें तो मेरी दुकान बंद हो जाएगी इसलिए बोलता रहता हूं दो वक्का खाना भी तो खाना है सर एक बच्चे ने मुझे बोला जिंदल सर आप तो यार बड़े नोड चाप रहे हो बच्चे को एक्चुली है इस इस चक्रों में हमारा जो वैबसाइट की जो सेल है इसमें खर्चे बोत है मैटे पैंड्राइब का एक्सपेंस हाडवेर हो गया है सॉफ्टवेर जो की हम आपको देते हैं पर स्टूडेंट की जाती है फिर हमारी बुक्स हो गई है कोरियर का हमारा में खर्चा हो गय अब तो सारा काम online है, GST हो गया, जितनी फीस आपके आती है, वो inclusive of GST, उसमें से पहले तो GST कर जाता है, फिर उसके बाद जी स्टाफ है, पहले तो दो ही लोग होते थे, ID कर चेक करते थे, चल भी एंट्री, अब तरह तरह के स्टाफ को हमको रखना पड़ता है, टेकनिकल मे 20-22 बंदों की टीम बना रखी है हमने, यहाँ पे, फिर जो फ्रेंचाइजी के थ्रू अगर सेल आती है, वो कमिशन ले जाता है, अपना 20-25 परसेंट, सारा कुछ कट कटा के फिर 25 परसेंट हमारा इंकम टेक्स है, अगर आप इन सारे खर्चों की लिस्ट बनाओगे, हमार यह सारे खर्चे हैं, और यह स्टाफ, मैंने अभी और खर्चे नहीं जोड़े हैं, जो हमारे पास यहाँ हो रहे हैं, एक्यूबंट का डेपरिशेशन, बिल्डिंग का डेपरिशेशन, पानी, बिजली, स्टुडेंट को लगता है कि इनके पास फीस आ रही है, खर्चे ब आते हैं सब, है न, यह कहने की बाते हैं कि हमारे पास इतने आगे उतने आगे चलते हैं, फिर इनके पास आ है जी डिविडेंट, 10%, 100 रुपे की फेस बैल्यव, इसका 10% डिविडेंट, 10 रुपे बदलते हैं, 10 रुपेस, तो मेरे पास कितने शेयर्स हैं? तीन अजार तो थार्टी थाउजन तो P&L में जाएगा और मेरे पास है फंदरा सुज मैंने खरीदें लो आओ ना अमाउंड के कॉलम में आएंगे फंदरा अजार, यहां पे आएंगे थीस अजार फंदरा सो शेयर्स थे सो की फेस वैल्यू है 10% तीन अजार शेयर्स थे सो की फेस वैल्यू है 10% जो पोस्ट वाला है यह P&L में चला जाएगा लो में लेकी देता हूँ यह कॉस्ट में अड़जस्ट हो जाएगा यह भी कट गया ही पंदरा दस को बोनस शेयर्स आएं बोनस शेयर्स फिफ्टीन, टैन, ट्वंटीटू पैंताली सो शेयर्स हैं इसका दो बटा पांच अठारा सो शेयर्स बोनस में आ गए ठीक है जी दो बटा पांच मेरे पास पैंताली सो शेयर्स हैं टू बाइ फाइफ फॉर्टी परसेंट अठारा सो शेयर्स हो गए और फिर कॉश्ण कहता है जी मैंने एक जनवरी को हजार शेयर्स बेच दिये हैं 115 के हिसाब से अच्छा एक जनवरी को मैं लिखूँँगा बाइ बैंक हजार शेयर्स बेच दिये हैं 115 के हिसाब से 115,000 अब इस पर नफान उकसान निकालना पड़ेगा कोई ब्रोकरेज नहीं है कोई कमिशन नहीं है कुछ नहीं है ना कोई स्टैंप ड्यूटी है यह कोई कोर्शन है बैटी कॉस्ट फॉर्स पोर्शन निकालो 3.30 प्लस 38.600 प्लस निल माइनस 15,000 यह 15,000 किस चीज़ के प्री एक्कुरिशन डिविडिनेंट के और किस चीज़ के 3,000 फिर 1,500 फिर 1,800 3300 शेयर है मेरे पास मैंने बेचे कितने हैं इसमें से 1,000 एवरेज कॉस लेंगे फीफो हम तभी लगाते हैं जब कॉशन कहते हैं नहीं तभ फीफो कभी नहीं लगाते हैं जब कर लो कि बटे कोशन अब तो यहां पर 2P एंडल लिख देना आपने कितना प्रॉफिट आ गया 43,000 का प्रॉफिट आ गया 2P एंडल प्रॉफिट अन सेल अच्छा एक बाद बताओ मार्केट वैल्यू क्या चल रही है मार्केट वैल्यू 125 की है अब मुझे एक बाद बताओ 115 रुपे का शेर बेचा तो प्रॉफिट आ गया तो 125 रुपे तो बहुत हाई हो गया वैल्यूएशन कॉस्ट पर होनी है तो आपके पास 3,600 शेर थे 1,000 आपने बेच दिये 3,500 रह गये तो 3,500 को 125 से गुना करेंगे और उदर से क्लोजिंग बैलंस रॉंड फिगर में निकाल लेंगे भी क्लोजिंग बैलंस कैसे निकालते है इन सब का टोटल माइनस कर देंगे ये तो क्लोजिंग बैलंस आजाएगा और मार्केट वैल्यू विच अवर इस लूवर पक्की बात है कॉस्टी कमायेगी मार्केट वैली तो बहुत ज़्यादा है डिबैंचर पर आओ इस कोशन में गिंती के दो डिबैंचर के ट्रांजेक्शन है 5,000 डिबैंचर खरीदे हैं 97 रुपे कम इंटरस्ट फेस वैल्यू है सोगी और ड्यू डेट बता रहे हैं आपको 1 September 1st March खरीदे कब हैं अगस्त में पिछला ब्याज कप का पेड़ होगा पिछला ब्याज मार्च में दिया होगा तो मार्च, अप्रिल, मे, जून, जुलाई कितने महीने पांच महीने पिछला ब्याज अगर मैंने एक अगस्त को bond खरीदे हैं तो ब्याज तो September में आना है September अभी आया है नहीं तो पिछला ब्याज एक March को paid होगा तो March, April, May, June और July पांच महिने का ब्याज आपको देना पड़ेगा क्योंकि कम interest purchase है 5000 है तो करना क्या है 5000 into 97 485 आ गया इसमें से पांच महिने का ब्याज निकालो Face value 100 है पांच लाग पर निकलेगा ब्याज 9% 18,750 का आपको ब्याज लेस करना है cost आजाएगे debentures की ये कोई question है बेटे मेरे को करवाते वे अजीव लग रहे है इतनी practice के बाद अब इसमें commission नहीं है stamp duty नहीं है तो है क्या करने लाएगी इसमें और एक transaction बस और है कौन सी 31 March को इन्होंने 4000 bond बेच दी है और वो भी 99 X interest एक महिने का ब्याज बनते है क्यों 31 March को बेच रहे हैं तो पिछला ब्याज March में एक मार्च तक का settled होगा तो 4000 into 99 और X interest है ब्याज लग से ले लेंगे कितना होगा 3,96 तो cost बताओ 4,85,000 minus 18,750 4,66,250 4,66,250 अगर 5,000 bond की cost है तो 4000 की कितनी कर ले ना बेटे क्या बताओ इसमें में आपको मेरे बताने लाए कुछ है ही नहीं ये नफा नुकसान आ जाएगा आपका दिखें 73 प्रॉफिट आ गया और एक बात और बताओ 99 पे आपको प्रॉफिट हो रहा है और मार्केट वैल्यू कितनी है 98 98 पे भी प्रॉफिट ही होगा आपके पास 5000 थे 4000 बेच दिया आपने बेच दिया ना 1000 इंटु 98 98 इसकी मार्केट वैल्यू है तो 1000 की कॉस्ट निकालनी है इसी से कॉस्ट बना लो 466 250 दिवाड़ेट बाइ 5000 इंटु 1000 93 250 की कॉस्ट बैठती है whichever is lower कॉस्ट आजाएगी कोई वैल्यूएशन लॉस नहीं है कोई जंजट नहीं है सीधा साधा कॉशन है एक इन्वेस्टमेंट अगाउन के अंदर दो कॉशन है अगर बच्चा के जी मेरे को नहीं आता जाशरी नाम इसमें कुछ करने लाइग मेरे को कुछ नजर ही नहीं आ रहा हाँ टाइम टेकिंग है केल्कुलेशन तो आपको करनी पड़ेंगे लिए इसी है पटाफट पटाफट बच्चे ने किया होगा अब इसमें से बताओ कौँ सी ऐसी चीज है जो आमने नहीं पड़ी मैंने आपको समार्ट इंवेस्मेंट वाला और चतुर वाला नीदी वाला पदनी मल्टीपल इंवेस्मेंट के कितने कोशन कराए है उसमें तो ब्रोकरिज भी थी कमिशन भी थी स्टैम डूटी भी था फिर उसमें हम फीफो भी लगाते थे एवरिज भी लगाते थे बहुत कुछ पढ़ा है वेटे अपने ये वेटे कोशन नमर थी का एपार्ट है ये कोशन आया डिपार्टमेंटल अकाउंट्स का ये मैं आपको नहीं करा रहा क्योंकि ये क्लास बुक का कोशन नमर 11 है और 8 है चेंड ट्रांसफर का कोशन आ गया ए ने माल B को दिया बी ने अपना माल C को दिया चेंड ट्रांसफर का कोशन है कोशन नमर 11 क्लास बुक में आप चेक कर सकते हो डिट्टो कोशन है बस इसमें एक पॉइंट एक्स्ट्रा आ गया Q11 या Q8 जो classbook में है इसमें opening stock reserve गिवन था और इसमें शायद opening stock reserve missing था इस question में opening stock reserve missing था और जो classbook में question है सारा question सेम है बिलकुल मुझे चेक करने तो शायद इसमें OSR नहीं है हाँ इसमें OSR नहीं है तो कोई दिक्कत थोड़ाना है कैसे A, B और C ये receiving department है ये receiving department है stock reserve इन दोनों के लिए निकालोगे तो इसका closing stock इसका opening stock net करके ले लो net stock और इस पे लगा देंगे content ratio profit ratio मतलब जो calculation हम closing stock पे करते हैं वो closing stock माइनस opening stock net पे कर देंगे और ये बात मैंने question number 31 में बताई थी कि अगर question में OSR missing हो तो पहले ये चेक किया करो कि पिछले साल का content ratio है क्या अगर है तो भाया फिर closing की calculation अलग होगी opening की अलग होगी दूसरा case पिछले साल की information नहीं है तो फिर खुश हो जाओ क्योंकि current year का content ratio current year का profit ratio या आप यूज करोगे तो फिर हम क्या करेंगे दो बर calculation नहीं करेंगे closing stock opening stock को net off करेंगे और net amount पे net stock reserve निकाल के आ जाएंगे closing stock जादा है तो net stock reserve closing होगा opening stock जादा है तो net stock reserve opening होगा opening वाले को credit करते है business fee handle में closing वाले को debit करते हैं तो इस question में OSR नहीं था तो कोई दिक्कत नहीं question 31 वाली टेक्निक लगा के closing stock minus opening stock net निकाल पाकी सारा question तो सेम है सारे working notes सेम है सारा process सेम है मैं क्या करा हूं इसके अंदर salaries है यह number of employees की ratio में बटेंगी rent है floor area की ratio में बटेगा depreciation of machinery है machinery value of machinery की ratio में बटेगा और interest loan की ratio में बटेगा सारे basis आपके पास है और अगर इन इनको बांटने के लिए यह देखो question आपका यह यह number of employees है यह salaries के काम आएगा floor space है यह rent के काम आएगा machinery की value depreciation अब interest on loan का कोई base नजर नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं जो खर्चा नहीं बांट पाते वह business P&L में चला जाता है यह बताने वाली बाते मुझे बताओ ना हमारा क्लास में पहला chapter departmental का होता है डिट्टो कोईशन बिटे मैं निकरा रहा है यह chain transfer का कोईशन मैंने बदनी क्लास में कितने example और working बनाई हुए है यह तो आपने कर लिया होगा कितने number का है यह 10 marks का यह 9 साफी है कोईशन की लेंथ के हिसाब से कोईशन कम से कम 15 से 16 नंबर का होना चाहिए यह 9 साफी है दस नंबर की working यह जस्टी फेबल नहीं है क्योंकि काम बहुत है इस कोईशन के अंबर पहले आपके cogs निकलेंगे cogs में फिर profit add होंगे फिर आपका IDT बनेगा IDT को फिर आप ट्रेडिंग में प्लेस करोगे फिर वो सारे खर्चे परचे लिखके net profit निकालोगे फिर फिर stock reserve निकलेगा और वो भी chain transfer का C पे दो बार फिर B पे 10 नंबर 10 नंबर कम से कम 15 से 16 नंबर का कोशन होना चाहिए था यहां पर इंसिट्यूट ने बच्चे के साथ जवरस्ति करिए कोशन पुराना है कोशन में बिल्कुल जाननी है मैं आगे जी 3 B में लो जी 3 B यह 9 साफी है सिंगल एंट्री का कोशन और वो भी 10 मार्क्स का बच्चे की जान ले लो मैं यह कोशन आपको करा देता हूं है बिल्कुल सिंपल मैं इकरा देता हूं डेपार्टमेंटल वाला तो मैंने इसलिए नी करा है क्योंकि डिट्टो कोशन नी विड़े कराया हूं मैंने कैते जी पी अडल बनाओ बैलंशीर बनाओ बना देते हैं लो ट्रेडिंग और पी अडल रफ में बना देता हूं है यह ट्रेडिंग का टूटल है यह पी अडल का टूटल आ जाएगा यह बैलंशीट है ना मैंने डेट लिखे ना मैंने कॉलम्स बनाए ना प्रेजेंटेशन किया मैं तो आपको वैसे समझा रहा हूं यह वर्किंग नोड वन है एस वे जिसको हम ओपनिंग बैलंशीट भी कह रहेते है फिर वर्किंग नोड टू कैपिटल अकाउंट बनाना पड़ेगा आपको बाकी बाकी कोशन देख लेते हैं आओ मेरे साथ Mr. Takewood keeps his books on single entry system the following information of Mr. Takewood is given क्या क्या given है 1st April 22 यह मेरा SOA है सर बताओ फटावट से cash, bank, creditors, capital account, stock, fa, debtor यह सब ओपनिंग में जाएंगे एक एक करके लिखते हैं cash, bank cash, bank, creditors, 15,000 के हैं स्टॉक थर्टिफाइब का है एफ़े बी सहार के हैं, डेटर थेही सहार के हैं 95,000, 15,000, एक लाग दसहार एक लाग दसहार, लो कर लो बात, यह तो टैली हो गया यानि कोशन में जो ओपनिंग इंफर्मेशन है वो करेक्ट है और कुछ भी मिसिंग नहीं है, सब कुछ गिवन है तो जो कैपिटल है, इसमें हम लिखेंगे, बाय बैलेंस बीडी, 95,000 की हमारी ओपनिंग कैपिटल है कोशन आगे पढ़ना चाहिए हमें, आओ मेरे साथ सेकिंड पॉइंट क्वेशन का, दिूरिंग दी करंटियर, संडरी क्रेडिटर्स वर पेड 26,000 रुपीज इन कैश, 155 बाय चेक तीन अकाउंट बनाने पड़ेंगे, क्रेडिटर अकाउंट, कैश अकाउंट और बैंक अकाउंट, पेमेंट बता रहा है आपको तो मैं वर्किंग नूट नमबर थ्री बना रहा हूँ, सबसे पहले बना रहा हूँ, क्रेडिटर्स अकाउंट, मुझे पहले ही बताओ, इसमें ओपनिंग बैलन्स के दाए, इसका ओपनिंग बैलन्स मुझे बताया गया जी, 15,000 रुपे का बताओ जी, कैश पेमेंट कितनी है, कैश पेमेंट बता रहे है, 26,155 वर्किंग नूट नमबर 4 बनेगा जी, कैश अकाउंट कैश अकाउंट का ओपनिंग बैलन्स कितने है, 4000 रुपे सिंगल एंट्री का रूल याद है न, बस लिखते जाओ, बाद में टोटल मारेंगे वर्किंग नूट 5, बैंक अकाउंट, बैंक अकाउंट का ओपनिंग बैलन्स, इसका ओपनिंग बताओ जी, कितना है, 28,000 और कितनी पेमेंट किया आपने, 155, लिख दिया हमने, कोशन आगे पढ़ना चाहिए, मैं रफ में बना रहा हूं फटा-फट से, रिसिवड आए हैं पैसे, 55,000 कैश में आया है, 190 चेक्स में आया है, डेटर से, उत्री, 55,000 कैश में है, 55,000 रुपे, टू डेटर से, एक मैं पे लिखेंगे, टू डेटर से, डेटर से, डेटर अगौन बनाऊ जी, वर्कीनोट 6 बना रहे है, टू बैलेंस बीडी, बाइ कैश, 55,000 कैश दिये हैं, 190 इस ने चेक्स में दिये हैं, मिर को तो को लगता है, नहीं को मुश्कील काम वाली बात है, डेटर का ओपनिक बैलेंस आप बता दो, 23,000 रुपेस है, कोशन आगे पढ़ना चाहिए आपको, कैश का काम ही नहीं करते, नो कैश सेल, नो कैश परचेश सारा उधार का काम है, तो जितनी भी सेल परचेश निकलेगी, बस वो टोटल हो जाएगी, आपकी, बैलेंस आज ओन, मार्च 23, मार्च 23, क्लोजिंग बता रहे है, डेटर का क्लोजिंग है 27, और क्रेटर का क्लोजिंग है 35, डेटर का क्लोजिंग बता रहे है आपको 27, और क्रेटर का क्लोजिंग बता रहे है 35, 27,35 इसको अकाउंट में भी लेके जाओ भाई यह 27,000 है यह 35,000 है लो जी कोशन आगे पड़ो पांचमा पॉइंट आ गया ओल एक्सपेंसेज विच आर डेबिटेड टू दी प्रॉफिट अन लॉस अकाउंट वर डिस बर्स बाई चेक्स जितने भी खर्चे पी एंडल में लिखे गए हैं वो सारे बैंक से पे हुएं चेक्स का मतलब तो यही है कितने खर्चे हैं पता नहीं जब खर्चे पता ही नहीं कैसे लिख दूँ पर मुझे ध्यान रखना पड़ेगा जो खर्चे पी एंडल में आएंगे वो चेक्स के थ्रू जाएंगे एक्सेप्ट तो यहीं किया नहीं देना कोई पै्ट इइकस्पेंस कि एसटी साढ़े साथ हजार उपे के जो कैश में जाएंगे अच्छ में लिखो पी हंडल में लिख भूएंट प्याइ इंको betty expenses साड़े साथ जार पे cash में चलने जा आगे चलने बटे आगे चलो जा आगे question क्या कहता है outstanding expenses as on March 23, 2000 अच्छा कर लो बात 2000 के outstanding भाई balance sheet में लिखो outstanding है तो liability होगी और अगर यह outstanding है तो payment भी कम जाएगी वो जब हम payment लिखेंगे तब देख लेंगे आगे चलते है net profit for the year लो बताओ net profit आपको दे गया 41,000 है और यह after depreciation है 10% इतना असान कोशन बेटे assets की value बताओ कितनी है 20,000 है तो इसका 10% depreciation कितना बनता है 2000 यह लो depreciation 2000 net profit 41,000 बंदे ने net profit बता दिया आपको और क्या दे दे बताओ कोशन में और यह net profit capital account में भी चला जाएगा और जो depreciation है यह balance sheet में लिखेंगे assets 20,000 के assets थे 10% less करके 18,000 के रह गए कोई asset और खरीदे होंगे तो बता देगा देख लेंगे बाद में काट के ठीक कर लेंगे अब ही तो यही लग रहे है बताओ जी closing stock कितना बता रहे है 75,000 का कर लो बात closing stock 75,000 का SOI बताओ मुझे opening stock 35 का था closing stock 75 का है लिखो जी two opening stock buy closing stock और यह closing stock balance sheet में भी जाएगा stock opening closing stock भी हो गए कोशन आगे पढ़ना चाहिए आपको इसकी drawings बता रहे हैं हमें 10,000 तो cash में हुई है और 14,000 पे bank में हुई है टोटल 24,000 के drawing है 10,000 के तो cash में है 10,000 के cash में 14,000 के यहां से हुई है ठीक है और जो इसका capital account मान लो उसमें लिखेंगे टूट्रोइंग्स 24,000 पे की profit दे रखा है drawing मैं सोच रहा हूँ कोशन में कर क्या रहा हूँ कोई ऐसा point तो मिले जहां मैं रुकूँ कुछ ही नहीं बस हो गए कोशन कोशन खतम हो गया जी क्याता ही working बनाओ तो करना क्या है क्राइटर अगाउंट का total लगाओ परचेज बताओ कितनी आ गई 26,000 एक पच्पन 35,000 दो सोलह माइनस पंद्रह जार दो लाख एक हसार रुपे की परचेज आ गई इसको लिखो trading account में आपके जो डेटर अकाउंट है उसका लगाओ total 55, 190, 27, 272 , 23 और क्कैट रिखा हुए कि सारी क्रेट पे हैं अगर सारी सेल क्रेडिट पे है तो चलो जी ट्रेडिंग अकाउंट 249 249 पूस 75,000 थे बुनत्रज अकाउंट 251 अकाउंट 251 अकाउंट 251 अकाउंट 451 अकाईट 8 अकाउंट यह खर्चे निकालने थे आपको और आपको बता है इसमें से 2,000 रुपे आउट्स्टेंडिंग है तो पेमेंट 3500 की होगी और सारी पेमेंट बैंक से होगी है 37,500 की खर्चे है दो हजार के आउट्स्टेंडिंग है इसका लगाया हमने टोटल तो बैंक का क्लोजिंग बैलंस निकालो कितना है 13,500 यह क्लोजिंग बैलंस आ गया अच्छा क्याश का टोटल बताओ 59 यह 15,500 यह पंदरा पांथ सो आ गया एक तेरा पांथ सो एक पंदरा पांथ सो है बैलंस शीट मे ले जाओ यहां लिखेंगे कैश पंदरा पांथ सो यहां लिखेंगे बैंक 13,500 देखो जी कोई खाता रह तो नहीं गया कैपिटल अकाउंट का बैलंस निकालो 95 प्लस 41 माइनस 24 एक लाक बारा हजार की कैपिटल आ गयी है इसको बैलंस शीट मे ले जाओ एक बारा कुछ रहा तो नहीं किया लोजी 149 का टोटल आ गया कोशन खतम पैसा आजाओं यह कोशन है बटे सिंगल एंट्री का कोशन और आप यकीन माने मैंने मतलब इस पेपर के लिए कोई होमवक नहीं किया मैं सीधा घर से उठा नेंद ली और आपको रिकॉर्डिंग करने आ गया मैं पेपर भी यह पढ़ रहा हूं आपके सामने मै कि मैं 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 दो लगा ने कि इस पर कोई हमवक करना चीए मुझे यह सारे कोशन आपके सामने मैं अज़ एसा स्टुडेंटी सॉल कर रहा हूं कि देखता हूं कि मेरे से मिस्टेक हो थे कि नहीं होती कोई तो मैंने आपको छे में से तीन कोशन करा दी हैं तीन अगले करा दोंगा यह तीन आप टैली कर लो अपने और अगर यह तीन ठीक है मुझे ऐसा लगता है कि एक एस ग्यारा का कोशन चोड़के बाकी तो बच्चों ने कर लिया होगा थैंक यू अगर्ए मच्टेक्र वाई लव यू अल गॉड ब्लस यू अल सी यू दी नेक्स वीडियो पार नमबर तू ये पार बन था मारा घॉब यह मत कहना पेपर मुश्किल था पेपर मुश्किल नहीं था पेपर लेंधी था थैंक यू यू वेरी मच बाबाए लव झाल झाल